इस वीडियो में हम सिंगिलर और फ्लूरल की मश्क के साथ फ्लूरल अलफाज को मुकमल करना सिखेंगे शुरू करते हैं आप भी मेरे मदद कीजिए इस तस्वीर में क्या बना है ये है एक कालीन दुमा छोटे से टुकड़े को मैट कहा जाता है फर्ष को साफ रखने के लिए इसे फर्ष पर बिचाया जाता है क्या है ये मैट अब मैट के लफ्स को पढ़ते हैं अए-टी मैट और ये कितने मैट है ये सिर्फ एक मैट है तो ये क्या कहलाया जाएगा सिंगिलर सिंगिलर मैट अब यहां देखिए ये कितने मैट है एक और दो तो ये एक से ज्यादा है इन्हें क्या कहा जाएगा? अब मैट से बन जाएगा मैट्स यहां लिखा है म, A, T अब आप बताएं इसके आगे क्या लिखेंगे? एक और लेटर का इजाफा करना है और वो है लेटर S तो मैट्स से बन गया मैट्स लेटर S लगाया तो मैट्स से बन गया मैट्स और यह कितने मैट्स है? एक और दो दो मैट्स यानि टू मैट्स और यह है एक मैट्स यानि वन मैट्स इसे क्या कहेंगे? सिंगिलर और जब एक से जादा होंगे तो प्लूरल सिंगिलर मैट्स प्लूरल मैट्स अब ये देखिए ये क्या है? ये है एक fan fan यानि पंखा और ये क्या लिखा है? F A N fan और ये कितने पक्खे हैं? ये सिर्फ एक पंखा है तो इसे क्या कहा जाएगा? singular singular fan अब यहाँ देखिए ये कितने पंखे हैं? एक और दो ये एक से जादा हैं तो इन्हें क्या कहा जाएगा? plural plural और ये क्या बन जाएगा? fan से बन जाएगा fans fan के आगे? क्या लिखेंगे? letter S letter S का इजाफा किया जाएगा तो इस खाली जगा पर लिखते हैं letter S तो ये बन गया fans fans यानि एक से जादा पंखे और ये कितने fans है? एक और दो two fans और ये कितने fan है? ये है सिर्फ एक fan one fan singular fan plural fans यानि singular से plural बनाने के लिए क्या करते हैं? letter S का इजाफा करते हैं उसी लफ़ के आगे letter S लगा देते हैं तो वो plural बन जाता है जैसे के fan से बना fans ये क्या है? ये है एक cup cup यानि प्याली और ये क्या लिखा है? मिलकर पढ़ते हैं C U P cup यानि प्याली ये कितनी प्यालिया है? ये सिर्फ एक प्याली है तो इसे क्या कहा जाएगा? singular singular cup अब यहाँ देखिए ये कितनी प्यालिया है? एक और दो ये एक से जादा हैं तो इन्हे क्या कहा जाएगा? plural plural और ये बन जाएगा cup की जगा cups cup के साथ letter S का इजाफा करेंगे तो ये बन गया cups singular cup plural cups अब ये देखिए, ये क्या है? ये है एक बैग यानि बस्ता कितने बैग हैं ये? ये सिर्फ एक बैग है तो ये क्या कहलाए जाएगा? singular और ये क्या बैग ये क्या बैग है? ये क्या बैग है? ये कितने बैग है? एक और दो एक से जादा हैं तो ये क्या कहा जाएगा? प्लूरल और ये क्या बन जाएगा? बैग से बन जाएगा? बैग्स बैग्स, बैग के लफ्स के आगे लेटर एस का इजाफा करेंगे लेटर एस का इजाफा किया तो क्या बना? बैग्स यानि बस्ते कितने बस्ते हैं? दो बस्ते तो बैग्स और ये है एक बस्ता One bag, singular bag, plural bags, अब ये देखिए, ये क्या है, ये है एक bin, bin यानि कूड़ादान, जिसमें कूड़ा डाला जाता है, ये कितने कूड़ादान है, ये सिर्फ एक है, लहाज़ा ये है singular, singular, और ये क्या लिखा है, bin, bin, b, i, n, bin, singular, bin, ये कितने कूड़ादान है, सिर्फ एक, singular, bin, और यहाँ देखिए, ये कितने कूड़ादान है, एक और दो, एक से जादा है, तो ये क्या कहलाए जाएंगे, plural, plural, singular, bin, तो plural क्या होगा, bin से बन जाएगा, bins, बिन के आगे क्या लिखेंगे, letter S, letter S का इजाफा क्या, तो क्या बना, bins, यानि एक से जादा कूड़ादान, एक कूड़ादान, वन बिन, दो कूड़ादान, टू बिन्स, singular, bin, plural, bins, अब ये देखिए, ये क्या है, ये है एक, hat, hat, टोपी से थोड़ा बड़ा होता है, और इसे भी सर पर पहना जाता है, ये कितने hat है, ये एक hat है, तो ये क्या कहलाया जाएगा, singular, singular hat, अब hat का लफस पढ़ते हैं, h, a, t, hat, hat, singular hat, और ये क्या है, plural, अब ये देखते हैं, ये कितने hat है, एक और दो, एक से ज़्यादा hat है, तो ये क्या कहलाए जाएगे, plural, और hat से क्या बन जाएगा, hats, hat के आगे, letter s का इजाफा करेंगे, letter s का इजाफा किया, तो क्या बना, hats, hats, यानि, एक से ज़्यादा hat, और ये कितने hat है, एक और दो, दो hat, यानि, two hats, और ये है, एक hat, यानि, one hat, singular hat, plural hats, तो singular से plural बनाने के लिए letter s का इजाफा किया जाता है, अब आप singular और plural के फर्क को अच्छी तरहां से समझने के लिए, इस वीडियो को replay कीजिए, और अपनी मर्षक जारी रखिए,